कि हम बच्चों का बेहद का बाप दरद जान करकर के उसके इलाज करने के लिए आया है, आया है ना, हमारे पास कौन सा दरद है, दरद का मतलब है दुखः शान्ती, आज की दुनिया में दुखः शान्ती है ना, तो दुखः शान्ती क्यों है, किस कारण है, उसी दुखः शान्ती के दरद को जानने वाला एक ही है, क्योंकि उसके पास ही इलाज है, वो ही हमारे सदा सुख और शान्ती देने वाला बाप है, इसलिए उसे गाते हैं नहीं, सुख दाता, शानती दाता, तो दर्द को भी तो बहुत जानेंगा नहीं, मनिश इसका अलाज नहीं कर सकेगे, मनिश का, मनिशा temporary, वो temporary शानती, temporary के लिए कुछ थोरा बहुत मिल जाएं वो बातें अलग हैं, लेकिन ये सदाकाल की, सदाकाल का मतलब ही है, कि for generations, आदी मध्यांत, आदी मध्या का भी मतलब है, सरीर लेते, सरीर में रहते, सरीर छोड़ते, सदा सुख, उसको कहा जाता है सदाकाल सुख, तो ऐसा सुख for generations के लिए, सवाय परमात्मा के और कोई नहीं दे सकता है, इसलिए बाप कहते है, तुमारे इस दर्द को, कि तुमारी ये दुख शान्ती क्यों आई है तुमारे पास, किसने तुमको ये दर्द दिया है, वो मैं जानता हूं, मैंने नहीं दिया है, ये भवान के उपर रख लेते हैं, भवान नहीं दुख दिया, भवान नहीं सब दिय वो कहते हैं, मैं कैसे बच्चों को ये दर्द दूँगा, ऐसा कोई बाप देखा कभी, कि बच्चों को दुखी करें, जभी लोतिक बाप भी, कभी बच्चों को दुखी नहीं कर सकता है, मैं तो परलोतिक बाप हूं, तो परलोतिक बाप कैसे बच्चों को दुखी करेंगा, कभी आप बापो, देखो कितने बाप यहां बैठी है, आप कभी अपने बचों को दुखी करते हो, अपनी तरफ से कोशिस नहीं करेंगे, दुखी करें, आप करम के एसाब से कोई किसको दुख होंगा, तो उसमें आप क्या करेंगा, कोशिस करेंगे, आप तो और यहां, बीम जनम देने वाला पिता भी कभी अपने बच्चे को दुख देने का सोचता नहीं है, वो सदा यही सोचता है कि बचा सुखी बने, बचा लायक बने, बचा उश्यार हो हा, सदा सुखी रहा, ऐसा ही बाप का भावना रहती है, तो जब शरीर के जनम देने वाले पिता के पास भ दुख दरद किसने दिया है माया ने, अभी तो वह बुद्धी में आ गई है नहीं, बात कि हमको ये दुख दरद किसने दिया माया ने, माया को मैं अभी जान गया है ने अची तरह ऐसे है, माया का हर्थ अची तरह ऐसे बुद्धी में है, कि five vices, इसको कहेंगे माया, माया को प्रकृतिततों को नहीं कहेंगे, पाँच प्रकृतितत अलग चीज है, उनको माया नहीं कहीं, उनको माया समझते हैं, कि जो भी इस आखों से देखते हैं ना, शरीर देखते हैं इस आखों से यह भी माया, और जो भी कुछ आख इस आखों से दिखाई परता है संसार का यह सम माया है, इसलिए कई इसको आ, ऐसा सब्च करके समझए एसी से कहा? ऐसा कोई ठka ना हो? जो आ, इस शरीर में इन आवें, ऐसा कहा? लीन हो जाएं? जहांसे लोते हिने इस'RE आधार लेना परता है तो आत्मा को भी शरीर का अधार देना ही परता है तो वो तो बाते नहीं है इसको माया नहीं केंगे, माया एक अलग चीज है, वो कौन सी है ये 5 vices तो ये 5 विकार माया है ये कोई ऐसी चीज जरूरी नहीं है, कि इनके बिना हमारा जीवन या इनके बिना हमारी दुनिया नहीं चलेंगी, ये तो हमारे दुख के ही कारण है जब से माया का टाइम आया राज चला, तो से दुख होना शुरू हुआ बढ़ते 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 आज देखो आ ये रावन राज है, वो रावन बढ़ता जाता है बढ़ते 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 उपाय मैं आकके बत लाता हूं, तो अभी उपाय बुद्धी में अच्छी तरह से आ गया है, कि इसका उपाय कौन सा है, उपाय भी सहज है, कोई इसके लिए और भी कोई हठ योग, प्रायाम, चराना या कोई भी कुछ भी नहीं, बरा इजी कि बस उस बाप के हो जाओ, जैस रिष्टा में भी लखपाति, मैं भी लखपति का बचा बना तो हूभी उसी सेकन कहेंगा, मैं भी लखपति, वçi मैं हेड हो गिया क्याARSन, लखपति है, कोई गरीब मिन भी लखपति, हान अग्शा कोई गरीब का बच्चा सावपा का गोड का भी दुद्ध्चा, अधवा तो बाब कहते हैं, बचे मैं भी तुम्हारा असुली पिता हूँ, तुमने मेरे से रिष्टा, रिलेशन छोड़ दिया है, अभी फिर मेरे से रिलेशन रखो, मेरे बचे बनने से, तुम भी तो हाँ, जो मेरी प्रापर्टी है, उसका तुम भी हकदार हो जाएंगे, और ऐसे हकदार बनने से, तुम सदा सुख शान्ती को प्रापत करेंगे, मेरा तो अब तुम को सुख शान्ती का मिलेगा, मेरा कोई दुख हगा थोड़ी है, सुख हगा है, इसलिए कहते हैं, अभी मेरे से रिलेशन रखो, अभी रिलेशन रखने में कोई देरी है, उसके लिए अब आप की qualifications कौन सी हैं, तो बच्चे की qualifications कौन सी होनी चाहिए, तो हाँ, हम बाप को देखे, और अपने को देखे, तो follow करें न, कि बाप ever pure है, तो हम impure से pure तो होए न, तो हमको भी ऐसाई, बाप को समान, अथा बाप से जो कुछ बल मिलता है, उसी को धारन करने का है, तो य इसमें क्या difficulty है, कोईच भी नहीं, बाप क्या मेनत देंगा, बचे हत योग करो, आसन लगाओ, कमर सीधी करके बैठो, ये करो, वो करवा, बाप क्या difficulty देंगा, बाप तो कहते हैं, बचे बुद्धी तेरी टेड़ी हो गई है, उसको सीधा करवा, उसको अपना मेरे में ये बुद्धी तेरी टेड़ी हो गई है, किदर हो गई है, माया की तरफ चली गई है, अधार पांच विकारों की तरफ तेरी चली गई है, अभी उधर से बुद्धी को निकाल करके, वो गितावें भी काने, दे से, दे के सर्व संबंधों से बुद्धी हटा करके, ये वि उधर से मन निकाल करके मन को मेरे में लगा को, तो खाली मन को बदलना है उधर से निकाल के उधर लगाने की बात है, बाकि इसमें आसन या कमर या कोई प्रानायाम इनी सरी बातों की हट योग साधना की कोई जरूरत नहीं है, तो इसलिए बाप कहते हैं कि मेरा योग जिसी य और ये तुमारे दुखरदर नाश किये, वो देखो कितना सहज है, तो अभी ये सहज ग्यान और सहज योग का, जिसको राज-योग कहने में आता ही है, तो इसी का अपना पूरा पुर्शा रखते और बाप से अपना जनम से दर्दिकार पाने का पुर्शा रखो, और बाप अ आकर करके जो करतवय करता हूं, तो मैं भी करतवय कैसे करता हूं, तो वो भी तो मेरी बायोग्राफी समझो, मेरे करतवय करता है, करतवय की दुन्या यही है, मुझे भी करतवय करने के लिए इस दुन्या में आकर करना परेंगा, ऐसा नहीं उपर बैठके करूं, उपर तो में वहां ज्यादूंगा न.' तो मुझे आना पढ़ेंगा मनभजों को समझाने के लिए. तो समझाने के लिए मुझे सरी लेना पढ़ेंगा, क्यासे समझाने, to कोई रच्ता बतला हूं, थे उत्वां को राय धियो कि कैसे समझाया। उनका कोई और तरीका आता है किसको, बताओ, नहीं सवाए हम मनशों को समझाने के लिए, तो हम को समझाना है न, हम बेसमझ बन गई है, तो हम को समझाने के लिए भी तो मनश चाहिए न, हम को समझाने के लिए कोई कच्छ अवतार, मच्छ अवतार वो कैसे समझाएंगे, उस इसलिए बाप कहते हैं, तुम उचा बनो, फिर तुम्हारी सारी प्रिकृति उची बन जाएंगी, इसलिए बाप कहते हैं, बचे, तुमको ही तो समझ ना है, तो तुम्हारे समझाने के लिए मुझे भी तुम्हारे जैसा बनना पड़ेंगा, यानि मनुष्तन का आधार लेन पड़ेंगा न, इसलिए मनुष्त का आधार लेके आता हूँ, और आता हूँ उसी कलन में, जिसका नाम रखता हूँ ब्रमा, तो इसमें भी कोई मुझने की बातने कई बिचारे मुझते हैं, कि ब्रमा में पर्मात्मा आता है, ये कैसे, तभी किस में आवे, कैसे समझावे ये भी तो बया, हां, कोहिश्चन है न, वो जो सुप्रीम सोल, नौलेज़फुल है, तो वो नौलेज़ कैसे देवे, बिना और्गन्स के, तो बोलना आत्मा सवाय शरीर के तो बोल नहीं सकती है, न, आप भी आत्मा शरीर के आधार से बोलती हो, न, अगर आत्मा निकल ज बेती हैं, तब तो देखो, आत्मा जीव आत्मा बनती है, जीव का जाता है शरीर को, बोड़ी को, और आत्मा आत्मा, तो जबी जीव आत्मा, यानि दो जीव और आत्मा, शरीर और आत्मा मिलते हैं, तब ही देखो, हां बोलते हो, चलते हो, सब कुछ करते हो, तो दोरों क कथा होना चाहिए. आत्मा अलग शरीरल तो दोरो काम के नहीं. है खेलाइ भीना शरी के क्या करेंगी है? और शरी कुछ कर सकता है. शरी बेक बोड़ी पड़ा यह कुछ करती है? नहीं करती है. वह काम किया है, नहीं तब तो कहते हैं, मैं आता ही हूँ अधर्म के काइंग पर, जब ही पत्त दुनिया है, तो पत्त दुनिया में मुझे कोई श्री कृष्ण जैसा सर्वकुन संपन, सोराकला संपूरन, संपूरन निर्विकाडी सरी कैसे विलेंगा, ऐसे ममिश ही नहीं है, आता ही हूँ यदा यदा कि जब जब धर्म की हानी है, तो उसी समय में ऐसे धर्मात्माएं, देवताय, सर्वकुन संपन, सोराकला संपूरन है ही कहां से, वो ही तो मैं बनाने आता हूँ, ऐसे मन से तो मैं बनाने आता हूँ, तो जो चीज मैं बनाने आता हूँ, वो चीज पहले कैसे होगी, होगे नहीं न, ऐसे मनश, तो मैं आऊंगा, तो मुझे कौन सा मनश मिलेंगा, जरूप पतत दुन्या में, पतत शरीर वाला ही मिलेंगा, इसलिए मैं आता हूँ इसमें, और उसका नाम रखता हूँ, ब्रम्मा, और उसको भी बैर के पावन बनाता हूँ, उसके साथ पे, दूसरों को भी पावन बनाता हूँ, तो उसी मनश को भी पावन बनाता हूँ, जिसके तन में आता हूँ, हाँ, उनकी भी तो आत्मा है न, अपनी, उसको भी पूरिफाइद बनाता हूँ, उसके साथ साथ, दूसरों को भी पूरिफाइद बनाते हैं, तो यह easy है न, समझने में, इस किसमें भूत परवेश करते हैं, बोलते हैं, तो जब जैसे impure soul परवेश करती हैं, वैसे ये pure soul, ever pure, तो ये भी परवेश करकर करके बतलाते हैं knowledge, जो impure soul परवेश कर सकती हैं, तो क्या pure soul भी ever pure, वो नहीं कर सकता है, क्यों नहीं कर सकता है, इसलिए बाप कहते हैं, मैं आता लेकिन ये शरीर मेरा नहीं है, मैं temporary, तो शरीर का आधार लेता हूँ, चरीर तो उसका है, जिस आत्मा का शरीद है, तो ये खाली temporary, loan पर, किराय पर समझो, loan पर समझो, उधार, थरी टाइम के लिए लेता हूँ, और उसी उधार का, उसको फाइदा देता हूँ, कि नाले जो स सुनाता हूँ, तो वो भी आत्मा सुनती है, कानों के द्वारा, वो भी तो बैठी है ना, आत्मा, मैं भी हूँ, मैं सुनाता हूँ, इस आर्गन से, वो इस आर्गन से सुनती है, उस ही महीं, पिर मैं सुनाता हूँ, वो भी सुनती है, और दूसरे भी तुम भी आत्मे सब और वन से तुरू, कांके तुरू सुनते हो, इसमें मुझने की क्या बात है। नहीं तो परमात्मा कैसे सुनाए, कोई बतला है, दूसरा कोई बुद्धी में किसको आता हो, तो सुनाय कैसे सुनाय, उपर से अकासवान ही हो समझते, उपर से ऐसे ही आवाज करें, उपर से कैसे आवाज करेंगा, क्या आवाज कैसे उपर से आएंगा, उपर के ऐसे ही तो आवाज तो मुख से होंगा, तो इसलिए बाग कहते हैं, बच्चे इसी सभी बातों को समझो, इसमें मुझने की कोई बाती नहीं है, तो ये सभी चीजें समझने की, इसलिए कहते हैं, मैं उसी तन में आता हूँ और उसका भी हिसाब समझाते हैं कि ये आत्मा वो ही है जो पहले-पहले से श्री लक्षमी, श्री नारायन, आज इसको कहेंगे वो ही फिर आपना चक्र चोरासी का पूरा करकते हैं अभी इसका वो चोरास्वान जनम है तो ये लस्ट है, बर्थ, किसका? श्री नारायन, जो सरुग्ण संपन था, वो आज सत्य युग त्रेता, जनम काटते द्वापर, अभी एक कलय युग में, ये तमो इसका 84, ये चोरास्वान जनम, तो अभी उसके चोरास्वान जनम में आका कि उसी आत्मा को भी जाता हूं, जो जाका के फिर श्री नारायन बन के भविशय में, और फिर दूसरे भी जो सुनते हैं, वो भी आँ उसी प्रालबद को पाती है, तो ये तो सीधी बात है, ये सारा चक्कर है न, जिसी सभी बातों को समझना है, तो ये बाते हैं, समझने की है, अभी ऐसे भी जाते हैं विश्नु के सरीर में आवें, ये शंकर की आए, क्योंकि शंकर तो है आकार, उसको तो यहां, मनश ही इधर को जाएए न, शंकर तो इधर का है ये नहीं है, वो तो है आकार, जो तो सिर्फ अभी विनाश के लिए उनका विनाश का दिखराते हैं रुप, और जिक्त का साख्यात का, बाकी ये है, मनिश, क्योंकि आप देखेंगे, चित्रों में में बिर्मा को दारी बारी दिखलाती है, उसको नहीं दिखलाती है, तो वो हुमन का दोरा उसको निशान देते हैं, आप देखेंगे, वो दारी का दिखलाती है, बिर्मा की दारी दिखल लेकिन विष्णू और शंकर को कभी दाडीबारी नहीं देते हैं, तो इसको human की कुछनिशानी देते है तो इसकी माना है। पिर जा पिता विष्णू या पिता शंकर, पिर जा पिता बुर्मा, तो वो human, इसलिए बाप कहते हैं तो मुझे human, जिसका मैं नाम रखता हूँ बिर्मा, क्योंकि उसके ग्वारा new humanity, अत्वा new generations का आरंब करता हूँ, इसलिए brahma the creator, यानि बिर्मा से नई रचना रचवाता हूँ, इसलिए उसका नाम बिर्मा रखता हूँ, और बिर्मा तो वैसे हर एक बाप है नि, घर का वो ब बिर्मा हो गिया, क्योंकि creator, creator को बिर्मा कहा जाते है, बाकि बिर्मा को इतीन मखवाला, या तीन स्रुवाला या या शेशी बातें जो बना दिये, शास्त्रकारोने और चित्रकारोने, वो कोई बात नहीं है, तो ये सभी चीज़ों को समझना, वो जो तृमूर्दी सुना अब इत्रमूर्दी वना, बिर्मा, विष्णु, शंकर, ये तीन है न, तो उन तीन को मिला करके, वो तीन स्रु दे दिये उसके, तो उनको समझया, बिर्मा को तीन स्रु लख दिये, तो बिर्मात्रमूर्दी कर दिया, अब इत्रमूर्दी कर दिया, अब इत्रमात्मा है निराकार और वो आया है ब्रमातन में, वो बात नसमझने के कारण और ब्रमा को वो तीन सुर लगा दिये, अत्रमूर्ति है प्रमात्मा, यानि तीनो रूपों से ब्रमा विष्णु शंका से ये destruction और construction और फिर जो construction करता है दुन्या, उसकी पालना की ये Amen Object, ये वैरता के बातें ऐसी है, लéकिन इन बातों को इठारतें नसमझने के कारण विचारों को तो ये सबी बातों में जैसे आया है जिस वै Bowmas तो इसमें भी कोई मूझने की बात नहीं है अब फीर भी कोई बात नहीं समझने आती है किसको क्योई नई है तो भिर आकर गर के समझना ब्रमा का हर्थ प्या है, ब्रमा का जाते है, creator को, तो ऐसे घर का creator तो बाप है, परन्तु यह है New Humanity का creator, इसी मन शतन में आकर के परमात्मा मन शतन के द्वारा create कराएंगा, नहीं, Humanity को, human के द्वारा ही करेंगा न इसले पर मात्मा उसमें आता थे ये purity का knowledge देता है इसले इसको कहते है mukha van sahaını mukha van saavali का आति है नहीं मुख़ से आद्मी निकला है को कहीं ऐसे समाज थे हैं किया भर्मा के ऐसे mukha से आदि मुख़ से आदमी जैसे n жизни निकला हैं नहीं मुखवन सावनी तो जो मुखद्वारा परमात्मा ने नौलेज सुनाया, उसकी धाना से हम प्यूर बने आया, तो अभी purity की जनरेशन्स में चलेंगे, तो हम purity कहां से ली, मुखद्वारा नौलेज से, इसलिए हम purity की संतान हो गई न, यानि purity में आने वाले, तो वो हो मुखवन सावनी, यानि जिस मुखद्वारा परमात्मा ने नौलेज सुनाया, नौलेज से अंप्यर होगा के purity के जनरेशन्स में चलते हैं, तो मुखवन सावनी का अर्थ ये है, पर दो वो न समझने के कारण का ही समझते हैं, मुखद्वारा निकले हैं, ऐसी रिया, ऐसी आदमी निकला है, ऐसी शाक्रों में बातें लगाई भी हैं, तो ऐसे नहीं है, कोई नाक से निकलेंगे, या कान से निकलेंगे, या मुखद्वारा नहीं, ये सब ही आर्थ है, तो ये सब ही बातों को बैतर करके बाप समझ जाते हैं, बाकी कैसे और क्या ये सब ही अथारत अभी बाप समझ जाते हैं, जिसको समझ करकर करके, अब प्रक्लिकल लाइफ को बनाना है. कभी समझ गए हो ना, सबी बातों को यथारत क्या है, और यथारत हमारे जीवन के लिए क्या है? इन सब बातों की रोशनी बैठ कर करके बाप देती है, उसी को लेकर करके अपना पुर्शा फैसा रखने का है, बाकि इसमें कुछ मुझने का नहीं है अच्छा कुछ सुनाना था शैदिस बच्ची को, अच्छा, अच्छा, आएगो, कि दर फ़र गेंगी इसमें पहले, आप लोगों को इंग्लिश में समझाएंगी, देखो छोटी है, आप बातें बड़ी सुनाएंगे, मुझन को छोटा, बात बड़ी, आप लोगों को अच्छी अच्छा करेंगी, आप लिखे रप्नेके अच्छा, आप लोगों को जाना। मुक्त भर शोच्यवा को आ ठाथ के धिर्ट की पिरी बुच्छिवा कोесें धिन् usare tजू रटोंड से विधि मुक्ति तर शोच्छिवी की की दोच्छिवी विविविख एलिजिए लॉफुल वोल अफनी विविविलन थारंटी पर बेस्टॉई नुकिव रिषु नुक्ति इन नेशनल थीवर्ण नच्छोल कलमिती अदय में इस इस कलपा फई तुड है विविव्विव ए विविव इंजिस कलपा इस 動画ने को हरा, इह तुछेतक, अबिक बिक लाय।त, हुग। जफार जर्फ तुछ एंधु मैं यूदि वीटुछ, हुग। इंह इधर करो सब्जा उदर एंधु यूद। इंहुदिगौ मैं इधरिसर गर इंहां, इधरिसेह साभ इंहांध। क्या वेस्ट . इस स्ट्वी ने स्लीटी दिश्ली शुर्टी पिती एफ परिस्टी एफ पुर्ष एंफ इप्राहिम, गोर्श एंग। था इस थ्री वर्ण सॉंध। टिर। वर्ण पर्पर्पूर पर इस लोख। जी एफ टॉड़िए वर्णित। दुर्मा कुमारी में तुम कहा नहीं This is Lakshma Taraeên, This is Garden Age and This is Silver Age Shitha Rambh, then only one जिभी ग्टनाषी, of complete purity feast and property, and He is of one in the Power, and He is of 24 नाके प्रम्नी – नाके प्रम्नी रॉप्ट में जाएगी। यू आटका तेश्केश के निभी तावर में जाएगी भफ़ी पे? रखेए अरे आटका प्रम्नी तू कम चुए… कि वक्तर प् artists ए udah विपिपग गल्सिरा और अवसिब आवर्टीरा। ऐभर्टीख बुझाthank Certain, में जाजिसानली रुष इंधिस्ट एंधिस्ट इंधिस्ट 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 झा examining तो십ल के आग This is Christ, Christian dynasty by Christ, 2,000 years ago. This is Sankhacharya, Sanyas dynasty by Sankhacharya, 1,500 years ago. And this is Iron Age, there so many religions come. And this is the Brahma, that is, last 24th life of human Brahma. After the destruction, this Brahma will be the first prince of Satsiva, that is Kriya Krishna. These are the Russians and Americans. They are fighting for the hell. This sense of corruption will describe one another in an international atomic war. This is a story of why the two babies are in the shape of the two babies. There is a story that the two babies were in the same place, and they ate a bandar in the back. That is a story that the two babies were in the same place, and they ate a bandar in the back. So this bandar a**on sang, and then said, He had told them, We eat a little sheep and ate a thing, and took it. So it was a sandwich get out of the back and looked, and ate food. It ate food and ate food. The whole book of the animal was at this point. So that's why that story is so interesting. That's why they position it, and they keep it in the back. They come to eat food. I can tell them how much they ate food. समिक्वार महाभारत like 5000 years ago. This is the Rosary of 108 B. Almighty Gorshiva's non-violent army of Bharat Mother Shakti which transforms the Iron Age Vicious World into Golden Age Viceless World by means of the might of Godly Knowledge, Yoga and Supreme Purity. Confluence नही समझाया, Chandam वाला. Shapling की बातों समझाया नही जो जरूरी है. Chandam समझाया. के था इसे वो इस दिखाया है नहीं? यह नहीं. इसा इस दिखाया है. अभी Shapling करती है, वो Shapling को बगला ही नहीं. अजिसे, end of old world, beginning of new world. यह confluence. यह दिखा हुगा. प्रिप्राइ – वpektन वे कहा हुगा. मुशाया – End of old world, beginning of new world. यहित . इस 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 दिखायवर्ण लिए वे किनव औरो ऑट वे AH! यहां. होगा ओोлем किसी, यहां. आज हुगा – यहत्मेशा। छै को है. अच्छा बही इसने कोईशन पूछा लोग तो तो पूछाना था, अच्छा बही इन दोनों खुमारियों को तो कुछ सोगात देनी पड़ेंगी, अच्छा है? क्या योग आप लेंगी? 16th degree? अच्छा वो तो तुम जितना अपने को अच्छा बनाएगी और धाना रखेंगी अच्छी अच्छी तो फिर जरूर. अब यह अच्छी है. ले शक्ती है और लेने का अच्छा कुछ आथ रखी है. केंगा? यह भी अच्छी है. इसतना क्या है? भीना. यह तो है इस अरशती की भीना. तो बजेंगी. अच्छा आप लोगों का ताइम हुआ है. इसलिए दो में silence है. जगा दो बजे. Silence का मतलब अपने बेहत बाप को याद करो. I am soul, son of supreme soul. ऐसा अपनी बुद्धी को हर वक्त. हम उस बाकी बचे हैं. ऐसा समझ के हर वक्त रहो. और इस body से detached. ऐसे समझो काम करते हो तो भी ऐसे समझो मैं हाथों से लिखवाता हूँ. लेकिन कौन? आत्मा. मैं इस ओगन से बोलता हूँ. कौन? आत्मा. इस ओगन से सुनता हूँ. कौन? आत्मा. तो हर वक्त सुनने के समय ऐसे समझो. I am soul. इससे सुन रहा हूँ. I am soul. इससे बोल रहा हूँ. I am soul. इससे देख रहा हूँ. ये खिर्क्रिया है. खिर्किया हाँ. तो ऐसा ऐसी अपनी हर वक्त काम करते भी अपने को अत्मा conscious, सत्वा soul conscious और God conscious समझने से तो क्या है हम उसे कोई ऐसा बुरा करम नहीं होगा और इसे हम अच्छे बुरे करमों से भी बचे रहेंगे और फिर God की याद भी रहने से और हमारा वो योगा अगनी से पाक भी दगा दोंगे तो डबल फाइदा मिनेंगे ये प्रैक्टिस चाहिए अभी ये जो सुनाया ना इसकी प्रैक्टिस चाहिए हर वक्त अपने को soul conscious और God conscious रखकर करके चलना किस तहें से चलना इसी तरह से देखो ऐसा नहीं देखना नहीं आखे बंद करना है देखो परन तु देखते क्या देखो ये भी soul है I am soul ये भी soul अभी इस खिरक्यों से हम किसको देखते हैं बले देख रहे में ये बाड़ी आती है पर तो हमारा ध्यान अटेंशन soul के ऊपर ये भी soul है हम और ये एकी बाब के बच्चे है पर अंतु इन बिचारे को पता नहीं है अभी इसको पता देना है अजा पता है तो आ ये भी भाई अभी आ बाब को जानकर करके अपना हख ले रहे हम भी उसे अपना हख ले रहे हैं इसी इसी तरीके से बुद्धी में ऐसा इसको कहा जएगा soul conscious, बागी ऐसे नहीं है कि इतना मन को control जैसे कल्पत लादा हो कई मैं इसके मिजाए हट से करते हैं, वो चीजे नहीं है, हमको ज्ञान सहत है, तो इसको कर्म करते भी हम soul conscious, तो ऐसे अपने बुद्धी को रखने का है. और बायोग्राफी को समझ गए हो लाँ, परमात्मा का occupation, परमात्मा की बायोग्राफी क्या है, देताओं की क्या है, तो मनिश देता हो सकता है, मनिश परमात्मा नहीं हो सकता, तो यह समझ ना, इसलिए ऐसे नहीं हमको कोशिश रखने की है, मनिश से देता बनने की, देता का मतलब ही है, qualified, कौनसी क्वालिफिकेशन से स्त्रेष्ट है, सरोगुन संपन, सोला कला संपुरन, संपुरन निर्विकार, इसलिए हमें कोशिश वो करने की है, जिसमें आत्मा प्यूर, शरीफ भी प्यूर, बाकि वो तो यह वर प्यूर है, वो तो God is one, तो हमको कोशिश कौनसी कानी है, क्या बनना है, वो एमन अबजेक का नौलेज होना चाहिए, यह सभी समझने की बाते हैं, जिसको समझ करकर के अपना कोशिश रखने, अपना पुर्शार ऐसा आठ मिंस तरीत, टोलेजे गोला मा चुर्शार हूं अच्छ यह पारवत्ती है, यह स्थेथारी का आजी है, ढläकट मा आता है, हा बनकट का बोला मुनीमा, हाँ खास, यह मारी को床 रस है, खास, भौले, खास, चा सूरोड थोडन थोड़ो, गया मान थारते है, तोड़ेक अपादियों गड़ोह हुआन। नहितो जोलीखोलो। जोली ऑपाइड होजाएगा। इyे गड़ेगी? बैबी तो चैट्टी में फूलाइज। श्यूल में ले रृती हैं को को? तसंको ठेए रहाँ? गोण गाना है ङमना भी ठह rés दो ले खानी है हमये तब पते हुगा कि महीं गाख्थ जो आप साइए लिए अवे या मेंक जो पाद कि मरें में लंब आलो जूंवरी जाम में जी जद्ध करांग बिष करांगे प्ञाने रांम जानक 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 मुकहीज की जुए और खिर धने हम क्यान्त किर ना अब कि अविड में एपको नह रहितीग में एपको जानक कि सुखो यह सहा हॉआ सब्सक्राइब लुए पुछा देखो यह अरगनेज़ी आ है इसने का है इसका है सिश्टी का गोला तो मेन मिस्टाइ तो तो है गुल अर्दूर आसमां भी है जो इसफिर गोला प्षान की वela जुने मिलेगा वञे ने पोले मिलेगा इने advance है यहाँ, इने advance में आगे जाना है तो यह मिलता है दिए क्याव्ध को आगे जाना है देखो आपक्ता अभी को समझेंगे लो आगे बिठा या काई यह खाय के लिए तो रेकी मिली आपक्ते हैं नो को डबेल। मुझे रिखाग तो रही थे लिख राज्टोपाद दो का तो प्रविटी का तो खेली है दबल को खेली है ना यह हमारे अइसा निकिछ छिराईड दंस है किए जाओ जाल ना जो यूच्छ स्वास दिया इसको दिया रिखो खेला ? अच्छा वर अखे मेल नहीं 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 आया आदेर जाए नहीं थाई चैलो ये बेबी नहीं दूसरा ये बेबी एक भावार है जसे रह रहे है कि अजया तक हमारा आत्मे से पावर के तुझे मारी तो अभी जामसे लेते नहीं तो फिर भी जो नहीं है ना तेरनों के साथ पॉराय न खायाई है ना उन्हों पुराया है फार। जे बार तब चलेएकंगे निया की आवाजों से 2जा की निखाओं से 52 है हम कहें कोई आशी भी दुनिया की निखाओं और आवाजों के लिए भूद दूर लेचल तो यहां कोई धंगल को है नहीं जाना हमती वो अपना मगाभी हो, यहां तो देखो दुन्या की उसमें गम्ठान में, तो उसमें कैसी लिए घर में अच्छा है, जंगल है मंगल बनाएं यो तो इद इसकी आत्मा मिलने को पर आच्छा, वो पिर देखे हैं, लेके में नो को एखी बस करें, जिसमें सभी हासे चलें, तो इनको फिर पिक्निक कराना है, अच्छा, बहुत अच्छा, कुछ भी है, चिंदी हो, पंजापी हो, यूपी हो, आम सब एग ही बाप के बच्ची है, उसी पर समझना है, और अभी बाप के उपर खक लगाने, अभी है उसके पोत्रे, पोत्रे बनने से वर्षा मिलेगा, तो पोत्रे बनने से वर्षा मिलेगा, तो पोत्रा बनेगा तभी ब्रमावन्सी बनेगा, वैसे तो सब उसके बच्चे है, तो बच्चे को है, पर उसमें वर्षे की बात में, पोत्रा बनेगा, तो वर्षा मिलेगा, इसलिए जब ब्रमा बीच में आता है, तब है पोत्रे तो ब्रमा बंची बनेगा, ब्रमार बनेगा, तब है पोत्रे का और वट्षी की बात, नहीं तो वैचे बच्चे तो सब है शिव बंची तो सब है, ब्रमा बंची जब तल अपर न बने न, जब तल अपर पोत्रा न बने तो वट्षा न मिले, अच्छा ऐसा बाक, दादा और मा की मिखे मिखे बहुत अच्छे सबूत च्याने दमजार बच्चों को याद च्यार और गुड़ मौन